हेलो प्रेंट्स वेलकम टू सैनि इंस्टिटूट आज की वीडियो में हम लोग ब्याज निकलना सिखेंगे जिसको इंगलिस में इंटरेश्ट बोलते हैं सबसे पहले हम लोग गाओं का ब्याज यानि सूध गाओं में ब्याज कैसे निकल जाता है गीता ने 18 रुपे दिये राजेस को 5 परतिसत मासिक ब्याज की दर पर 7 महिने के लिए तो ब्याज निकाले तथा कुल कितना रुपया लवटाना पड़ेगा तो ब्याज निकालने के लिए सुत्र होता है ब्याज बराबर मुलदन गुड़े समय गुड़े 10 बटे 100 तो हमारा हो जाएगा मुलदन ये जो 18 रूपय देर आयो हमारा मुलदन हो जाएगा तो मोलदन अचारव सो गुड़े समय समय 7 महिने 7 गुड़े दर 5 प्रतिसत की दर पर तो जाएगा 5 बटे में ये 100 कि इसको सॉल्भ करेंगे तो एक, जीरो से एक, जीरो से 2-0 कट जाएगा उसके बाद 7 पच्छे 35 हो जाएगा साथ पच्छे 35 यह 18 इस 35 अवर 18 का गुड़ा करेंगे हमारा आएगा 630 रूपए ब्याज हमारा निकल कराया 630 रूपए यह हमारा 630 रूपए ब्याज हो जाएगा और यहाँ पर देखें दूसरा question दिया है कूल कितना रुपया लटाना पड़ेगा तो कूल कितना रुपया लटाना पड़ेगा तो 1800 जो दिया था और 630 रुपय जो ब्याज है वो दोनों जोड़कर लटाना पड़ेगा तो आईए निकालते हैं कूल रासी बराबर मुलधन अठारा सो प्लस ब्याज 630 रुपय बराबर जोड़ेंगे इसको तो 2430 रुपय आजएगा यह 2430 रुपय कूल लटाना पड़ेगा इस राजेस को 2430 रुपय गीता को देना पड़ेगा ब्याज सहित अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करेज़ेगा और इस चैनल पर आप लोग नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिजेगा धन्यबाद जयेंद